Bihar first expressway. देश के विभिन्न राज्यों में expressway का निर्माण हो चुका है, वहीं कुछ प्रदेशों में expressway निर्माण कार्य जारी है, लेकिन बिहार में एक भी expressway नहीं है। हालांकि अब बिहार राज्य को समर्पित एक expressway निर्माण जल्द ही किया जाने वाला है। मिली जानकारी के मुताबिक आमस औरंगाबाद दरभंगा expressway की सौगात जल्द ही मिलने वाली है। एक सौ नवासी किलोमीटर लंबे expressway की आधारशिला केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी रखने वाले हैं। संत समागम में शिरकत करने पहुंच रहे हैं नितिन गडकरी। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी चौदह नवंबर को बिहार के बक्सर जिले में आयोजित संत समागम में शिरकत करने पहुंच रहे हैं। इसी कड़ी में वह expressway परियोजना की आधारशिला रखने वाले हैं। बताया जा रहा है कि केंद्रीय मंत्री expressway की आधारशिला रखने के साथ ही तीन अन्य परियोजना का भी शिलान्यास करेंगे, जिसकी लागत करीब दो हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए की है। सिर्फ चार घंटे में पूरा कर सकेंगे उत्तर से दक्षिण बिहार का सफर। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी की परियोजना का चार फेज में निर्माण किया जाएगा। expressway निर्माण के लिए तीन कंस्ट्रक्शन कंपनियों को एन एच ए आई की तरफ से निविदा आवंटित की गई है। छह हज़ार करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले इस परियोजना को पूरा होना का लक्ष्य दो हज़ार चौबीस तक रखा गया है। जानकारों की माने तो expressway का निर्माण होने के बाद उत्तर से दक्षिण बिहार का सफर सिर्फ चार घंटे में ही पूरा किया जा सकेगा। आपको बता दें कि इस expressway एन एच एक सौ उन्नीस डी के तौर पर एन एच ए आई ने अधिसूचित किया है। प्रदेश के सात जिलों की रहेगी expressway से कनेक्टिविटी। एन एच एक सौ उन्नीस डी बिहार का पहला expressway national highway minus उन्नीस स्थित औरंगाबाद जिले से होकर गुजरेगा। आमस से शुरू होकर यह expressway नवादा गांव दरभंगा नेशनल हाईवे माइनस सत्ताईस तक जाएगा। आपको बता दें कि इस expressway से प्रदेश के सात जिलों की कनेक्टिविटी रहेगी, जिसमें औरंगाबाद, अरवल, जहानाबाद, दरभंगा, पटना, वैशाली और समस्तीपुर जिले शामिल हैं। expressway परियोजना के मद्देनजर भूमि अधिग्रहण का काम पूरा होने की कगार पर है। आपको बता दें कि इस परियोजना का निर्माण कार्य भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण द्वारा किया जाएगा।